कशेजी तो आज की प्ट्शा शुरू करते हैं देए फील प्ट्री टेंट कि इस तरीके से पर इंसुलेटर डिपेंड करता है तिक उसके बाद की किस तरीके से समीकंडॉक्टर डिपेंड करते हैं तो इसको कहते हैं क्या रहता है इस अब पिछली विलाशन बाग की तो आज हमारे पास एक बहुत लिए बेसिक और बहुत लिए इंपॉर्टेंट टॉपिक निकल के आ कलर कोड़िंग और कार्वन रिजिस्टर्स चली कलर कोड़िंग और कार्वन रिजिस्टर्स क्या होती है यह समझने के लिए आप यह देखे जब भी आप मार्केट में जाते हैं तेक है आप जब भी आप यह देखे जब भी आप मार्केट में जाते हैं पर एक्जामपल आपको फूल खरीबने एक फ्लार्स आप किसी दुकान पर गए फूलों की दुकान पर वहां जाके आपने बोला कि यह यह फलाने टाइप का फूल देदो या मुझे यह रोज देदो यह वह आपको दे देते हैं उनके पास सारी चीज़ें मौझूद हो आपको पहले से पता हो था आपका माइंड सेट होता मुझे जब मार्केट जाना है तो मुझे इस दुकान पर जाकि यह रोज धरीबना है चाहे किसी को भी देना हो खिए उसके बाद आता है हमारे पास उसके बाद आता है हमारे पास लेटर सप्रोज आपको घरवालों ने बोला जो सबजी लेकर आओ मार्केट से तो आपको दिमाग में फिक्स होता है कि यार मैं अगर अगर मुझे आटा लेने जाना है तो मैं इस दुकान पर जाओंगा ठीक है अगर मुझे इस दुकान पर जाओंगे तो आपको एक पिक्चर सब्सक्राइब मार्केट पर पर पाड़े कि यह इसका रजिस्टेंस कितना है उन्होंने एक रजिस्टर दिखाया मिरको चाहिए हजार उम का ऐसा थो आप आप मार्केट में जा रहे हो और आप ऑनको बोल रहे हो ुझे टू थाॉज़न ओम का मुझे तू थाॉज़न ओम का रजिस्टेंस चाहिए तो उन्के पास तुरंट थी जो हो लिए तू थाउजन ओम का रेजिस्टेंस एक माइंड में फिक्टर रिर होना इसलिए हम कुछ रजिस्टर्स बनाते हैं कारबन के इस कारबन को अपन कलर कोडिंग देते हैं में यहां पर कुछ शेफ बना रहा वह देख रहां एक उसके ऊपर कुछ इस टरीके से ऐसे आपके board जो होता है आपका जो chipset होता वसा उसोन कुछ इस तरीके से devices लगे होते हैं कभी कावार इस तरीके से भी devices लगे होते हैं कभी कबार आपने देखा होगा कुछ इस तरीकिये से डिवाइस लगा होता है पर कभी कबार आपने देखा होगा कुछ इस तरीकिये से लगा होता है इस पर कुछ ना कुछ ऐसे कलर बने होते हैं एक कलर यहां होता है कलर यहां होता है कलर यहां होता है क्या किसी ने यह चीज आपके computer के mobile phone का जो अंदर chipset होता है क्या कभी इसको देखा उसमें ऐसे devices आपको देखने को मिलेंगी यह जो cylindrical device जो होता है इसको भी कहते हैं capacitor यह जो cylindrical इस टाइप का device आपको देखने को मिलता है यह में capacitor देखने को मिलता है इससोंन आस डिशको यह वहाँ पर रजिस्टर लगा होता है यह वहाँ पर रजिस्टर लगा होता है उचप यह बता कि दो कि इस देखी नसार आहिक पर बता union के आफ दीज मार्क देज अफ दीज रजिस्टेंस और इन कलर कोडिंग के अनुसार ही हम इन रिजिस्टेंस को पर्चेज कर सकते हैं और एक्जामपल मैं आपको बोल दूं कि मुझे वन थाउजंड ओम का रजिस्टेंस चाहिए तो हम दुकांदार को जाके यह नहीं बोलेंगे कि मुझे एक हजार ओम का कार्बन रिजिस्टेंस और नहीं हम दुकांदार को जाके यह बोलेंगे कि एक हजार के कॉलस्पॉंडिंग कुछ कोड होगा हम वो कोड जाके मार्केट वाले को बताएंगे हम बोलेंगे कि इस कोड हम क्या करना है इस को सीखना इस कार्बन को सीखना और इसका एक कोशन नीट में पक्का आता है नीट एक्जामिनेशन में 100% हर अल्टरनेटिव इयर में एक कोशन कलर कोडिंग पे जरूर दिखता है हर अल्टरनेटिव हर अल्टरनेटिव यर में हर अल्टरनेटिव यर के अंदर हमें कलर कोडिंग के सवाल जरूर दिखता है इसका एक ट्रिक proseक C या पर एक statement रिक्वैंट को सकता है बहुत पसंद आया वह statement क्या है अगा अ में समझ चना और लिकन वी बी रोई of great britain has a very good wife. ठीक है? इस तरीके से हैं मेरे पास एक statement. इस भी से क्या है? ब्लाइक. इस ब्राउन. इस रेड. इस औरेंज. इस यलो. ठीक है? इस इस ग्रीन. ब्लू. वॉयलेट. ग्रे. वाइट. ठीक है? यह इस तरीके से मेरे पास एक statement है. क्या है statement? बी बी रॉय. बी बी रॉय. बी बी रॉय. ऑफ ग्रेट ब्रिटेन. हाज वेरी गुड वाइफ. एक आदमी है बी बी रॉय. किस्ता? ग्रेट ब्रिटेन का. उसकी वाइज जो है वह बहुत अच्छी है. यह statement है बारे पेस. ठीक है? अब इस statement को आपको याद रखना है. याद रखना है. ब्लाक और ब्राउन से शुरू करना है. तो ब्लाक ब्राउन, ब्राउन, ब्रेड, औरेंज, येलो, ग्रीन, ब्लू, वॉयलेट, ग्रेड, या आता है? मल्टी प्लाया. ठीक है? फटा-फट बताओ, ये statement बी बी रॉय अफ ग्रेड ब्रेटें has a very good wise भी कर सकते हो, wine भी कर सकते हो, कुछ भी कर लो, as a very good wine. कुछ भी कर सकते हो, ये statement है हमारे बाइस. इस statement को अगर आप याद रखें, तो ये color sequence याद हो जाता है. ठीक है? ये color sequence सब को समझ माया तक पर आंडरेश करीए, फटा-फट. इस color sequence is clear to everyone? फटा-फट, फास्ट, फास्ट, येस. बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया. चलिया. अब इन color sequence के corresponding कुछ numbers है, कुछ multipliers है. तो color sequence के corresponding क्या number है? तो यहां से पन शुरू करते हैं. देखिए, एक, दो, तीन, चार, पाँच, शे, साथ, आठ, नो, दस. तो हम यहां से 0 session करेंगे. जीरो, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, and 9. यह नंबर मैं यहां पर लिखा, इधर मैं लिखूँगा multiplier, multiplier मैं लिखूँगा 1, 10, 10 to the power 1, 10 to the power 1, 10 to the power 2, 10 to the power 3, 10 to the power 4, 10 to the power 5, 6, 7, 8, और 9. ठीके, इसके अलावा 3 color और होते हैं. इसके अलावा 3 color और होते हैं, कौन-कौन से होते हैं, तो gold, silver, और no color. ठीके, gold, silver, gold and no color. अब उसके बारे में बात करेंगे. देखे, carbon resistors क्या हैं, यहां पर एक band है, this is one band, this is another band, this is another band and this is another band. यह carbon resistor पर इस तरीके से चार band आपको देखने को मिलते हैं, और इन चार band तो अलग-अलग color होता हैं. अगर पहला band और दूसरा band देखा जाएं, ज्यां से देखना मैं यहां पर method बता रहा हूं, उससे मों ज्यां से, अगर पहला band और दूसरा band देखा जाएं, तो आपको पता चलेगा number. क्या पता चलेगा? अगर तीसरा band हम देखें, तो हमें पता चलेगा उसका multiplier, अगर हम चौथा brand देखें, तो हमें पता चलती है tolerance. मान लो पहले तोनों बैंड में कलर है मेरे पास red and yellow, अगर पहले तोनों बैंड में मेरे पास color है red and yellow, तो red के corresponding नमबर कितना 2, so 2, और yellow के corresponding number कितना 4, so 4, so 24, अगर third color जो है, वो मान लो मेरे पास blue दे रखा है, तो blue के corresponding हमें number नहीं देखना अब, पीसरे से क्या पता चलता है, तीसरे से multiplier पता चलता है, तो blue के corresponding multiplier is 10 to the power 6, तो yellow 10 to the power 6, और ये ohm आ गया, समझ पारे हो क्या करना है, जो भी आपके पास carbon resistor है, आप उस पर numbers दिखो, पहला band, दूसरा band, तीसरा band, चौथा band, लेफ्ट से राइट की तरफ, पहले दो band आपको numbers बताएंगे, ये जो number दे रख, तीसरा band आपको multiplier बताएगा, खोन सा multiplier यूज करना है, उतने ohm का आपके पास resistance बता है, शिंपल सा topic है, ये टेपल याद हो जानी चाहिए सबतों, B.B. Roy of Great Britain has a very good wine, ये statement अगर याद है, तो color sequence याद हो गया, और color sequence याद हो गया, तो हम लिख सकते 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, और यहाँ पर 1, 10 की पावर 1, फिर ऐसे so on करते करते लिख सकते हैं, इसको 10 की पावर 0, तो यहाँ जो values लिखी है, यहाँ पर बस उसको 10 की पावर में चड़ा दो, और कुछ नहीं, यहाँ 0 था तो यहाँ 10 की पावर 2, यहाँ 5 है तो 10 की पावर 5, अगर यह वाला form याद हो चुका है, तो दूसरा वाला automatically याद हो जाता है, अगर यह numbers याद हो गया तो दूसरा multiplier तो automatic याद हो गया, sequence कौन से याद रखना है यह करता है, हर साल नीट के अंदर एक question पका आता है, simple question है, बहुत ही असान question है, आपको बस 4 colors को पहचानते जाना है, पहला color, दूसरा color, क्या देगा, number देगा, तीसरा color आपको क्या देगा, multiplier देगा, चौथा color क्या यह चीज अपन को समझ में आए, किस तरीके से करना है, कैसे देखना है, चलो बहुत बढ़िया, अब देखे ध्यान से, मैं इसको यहां से अटाता हूं, इसको यह अटाया, और यहां पर तीन color आपन और लिखते हैं, तीन color को में और याद करना है, जो कि है gold, silver and no color, gold, silver and no color gold का जो multiplier है, वो है 1, ठीकि कुछ भी नहीं है, silver का multiplier, sorry, gold का multiplier है 0.1, silver का multiplier है 0.01 और इसका कुछ भी नहीं है, अगर gold है तो उसका tolerance है 5%, silver है तो उसका tolerance है 10%, और अगर no color है तो उसका tolerance है 20%, यह एक final quantity और आती है, अब पर question देखेंगे, जो previous year आ चुके हैं, उससे आपको यह चीज़ क्लियर हो जाएगा, सबसे पहली चीज़, अगर मेरे को 4 color का sequence दे दिया जाए, ऐसे, orange, red, violet and gold, ऐसे 4 color मैंने आपको दे दिया, मैंने बूचा कि बताओ इसका resistance कितना होगा, what is the resistance of these 4 colors, color coding, तो orange की corresponding देखो, क्या दिख रहा है 3, तो पहला number देता है दूसरा भी number ही देता है, तो red के corresponding देखो, red की corresponding क्या रहा है, 2, 32, तीसरा color मुझे multiplier देता है, तो violet देखी, वोईलेट यहाँ है, उसका multiplier कितना 10 की power, इसका multiplier कितना, तो 10 की power 7, तो यहां पर अपर लेख सकते हैं, 10 to the power 7, यहां चली, बिल्कुल जही बात, यह तो बात होगी, resistance कितना था, चौथा color मुझे क्या देता है, चौथा color मुझे tolerance देता है, tolerance का मतलब क्या हुआ, मेरी value कहां से कहां तक vary हो सकती है, इतना तो resistance है, कुछ तो error होता है, 11th class में पढ़ा है, वो error इसमें कितना है, तो इसमें error कितना हो सकता है, गोल्ड अगर लिखा है, तो 5% का error हो सकता है, that means plus minus 5%, and this is the answer, यह answer आगे, कुछ नहीं करना, यह table याद करनी है, यह table याद करनी है, चार sequence का color आपको हमेशा दे रखा होगा, पहले दो आपको number बताएंगे, तीसरा multiplier बताएगा, चौथा tolerance बताएगा, टेब आपके सामने है, याद रखने की trick मैंने बताई, B.B. Roy of Great Britain has a very good wine, ठीक है, बहुत अच्छा wine है इसके पास, clear है सबको, एक और question देता हूँ, मैं चाहता हूँ, आप लोग answer बताएंगे, let us do one more question, let us see, कौन answer मुझे बताएगा, आओ, यह question, मेट में आयावा question है, जो मैं करवाने जा रहा हूँ, ऐसा मेरे को color coding दे रखा है, black, brown and blue, इसका क्या color coding के जिसाब से ने sense हो सकता है, बताएगे, black, brown, blue का, कुन बता सकता है, बता दो यह बहुत असान है, सारी चीज़ा आपके सामने है, एंडरे इसकर की बताओ, देखते है, कौन-कौन कर लेता है, बहुत बढ़ी है, तो इस इंपल सी बात है, black is 0, black के corresponding क्या में बढ़ा है, 0 मिल रहा है, 0, orange is, orange is 3, orange क्या है, 3, so 0 into 3, आगे क्या दिख रहा है, blue, blue क्या है, blue multiplier, multiplier, blue का कितना, 10 की पावर 6, ठीक है, लेकिन यहां खतम नहीं हुआ, अब error भी बताना पड़ेगा, आगे कोई भी color नहीं है, that means no color, और no color पर किता percent tolerance, 20 percent tolerance, तो हम यहां पर लिखेंगे plus minus 20 percent, and this is the final answer, अब देख लो यार, बता दो इसमें क्या मुश्किल है, या तो वो color coding से यह पूच सकता है, या तो थोड़ा सा change कर सकता है, कैसे change करेगा, ध्यान से देखी, अगला question और बताता हूं, देखते हैं, कौन answer दे पाए, अगले question का, resistance मैंने आपको दिया, 4, 3, 0, 0, 0, plus minus 5 percent, इतना ohm मैंने आपको resistance ले दिया, 43,000 5 percent plus minus, मुझे बताओ, इसकी corresponding color क्या रहेगा, 43,000 plus minus 5, इसका color बताईए, color बताईए, color बताईए, फटाफट, hand raise करो, जो कर जटा है, answer बता सकता है, color बताओ, फटाफट, देखें, कौन बताएगा, देखते हैं, आभी, color बताएगी, महक, महक बताना, color बताएगी, yellow, orange, black, और, gold, yellow, orange, black, बताएगी, और, बताएगी, प्री किसका, औरेंज का, 10 की पोवर 3 किसका, औरेंज का, तो यहां पर लिख सकते हैं, yellow, औरेंज, औरेंज, और फाइनली, प्लस माइनस 5, तो 5 किस में होता है, गोल्ड में होता है, तो गोल्ड, यह color coding आ गए, मार्केट में जाओगे, तो ऐसे नहीं बोलो, 43,000 ओम का, रेजिस्टर्स देना, वो समझेगा ही नहीं, मार्केट में जाओगे, जैन मार्केट वगरा, जाके कभी, ट्राइभ भी फिल देना, अगर किसी को करना हो, तीके जाके पता कर सकता है, मार्केट में यूनिफॉर्मिटी रहे, उसके लिए हम क्या करते हैं, इस कलर कोडिंग को सीखते हैं, सिंपल सा टॉपिक है, एक कोशन, मीट में, 100% हर साल, हर अल्टरिनेटिव यर्स, पुछा जा रहा है, एक कोशन, डैमेंशन से पुछा जा, तो ये सिंपल सा सवाल, ये सिंपल सा टॉपिक, सबको क्लियर हुआ है, सबको क्लियर हुआ है, मैं मालता हूँ, सबको क्लियर हुआ है, फटा-फट एक बार एक बार थे हैं, बेटा, ओम्स लॉओ के अंदर, मेजॉरिटी बात कर चुके हैं, इसका वेक्टर फ़र्म जो की होता है जे वेक्टर इस इकल टू सिद्मा इवेक्टर फिर हमने देखा आर इस इकल टू रो एल बाई-ए फिर हमने देखा drift velocity माइनस E capital E tau by M फिर हमने current देखा I is equal to minus NEAVD फिर हमने देखा रो is equal to M upon NE square tau इतने formula अभी अपने देखें और उसके बाद अपने carbon resistors की बात किये अब अब अपन चलते हैं आगे अब हम देखतें limitations of ohms law limitations limitation of ohms law ohms law हर जगा valid नहीं है हर जगा ohms law applicable नहीं है limitation आते हैं कि कुछ इन कहीं जगाहों पर ohms law नहीं active रहता ohms law मों क्या कहता है वी proportioning als current बढ़ाओ तो potential बढ़ेगा graph बनाएंगे तो कैसा linear graph बनाएंगे तो कैसा बनेगा यह लोग वी और आई का graph अगर बनाया तो इस तरीके से और तो इस तरीके से वी और आई का graph दिखता बनाएंगे तो कैसा दिखेगा प्रपोर्शनल ग्राफ दिखेगा लीनियर दिखेगा चलिए सीदी जिंबल सी बाद लियर है बहुत ही असान चीज है प्रपोर्शनलिटी हमें कौन बताता है ओम बताता है लेकिन जब बहुत हाई करण्ट हो जाए हाई पोटेंशल हो जाए तो सर्कृट में हाई करण्ट जाने लगता है हाई करण्ट सर्कृट में फ्लो होने लगेगा तो हाँ हीटिंग होगी हीटिंग होगी तो रेजिस्टेंस चेंज करने लगेगा तो बहुत हाइप पोटेंशल पे यहां पर ग्राफ शुरुआत में तो मुझे सीधा दिखा लेकिन हाइप पोटेंशल पे ग्राफ कर्व हो गया क्यों कि जब पोटेंशल बढ़ाया तो करंट बढ़ गया जैसे से प बढ़ेगा तो रेजिस्टेंस बढ़ेगा और रेजिस्टेंस बढ़ेगा को च्रण तो इसका मतलब जैसी से पोटेंशल बढ़ाएंगे तो एक शमय ऐसा आएगा कि विर्येबल निचर देखने को मिले और विर्येबल नेचर ओम्स लाह में नहीं बतापाता है और इसी च non-linear at very high potentials the graph is non-linear, linear नही रहता ग्राफ, ठीक, दूस्री चीज, दूस्री चीज, Ohm's law cannot predict, cannot predict the working of semiconductor. Ohm's law cannot predict the working of semiconductor. अब जब semiconductor को हम पढ़ेंगे, हम semiconductor को पढ़ेंगे आपकी 12th के end में, last chapter आता है, semiconductor के लिए जब Ohm's law का graph बनाया जाता है, तो कुछ इस तरीके से बनता है, ध्यान से देगे, semiconductor के लिए जब graph बनाएंगे एपन Ohm's law का, so that will be something like this, इस तरीके का graph बनता है, इस तरीके का graph बनता है, वी और आई, अब यह तो बिल्कुली अलग behavior है, यह बिल्कुली अलग behavior कहीं पर भी straight line लिए दिख रहा है, हर जगा रिख रहा है, हर जगा curved दिख रहा है, that means Ohm's law semiconductor के behavior को predict ही नहीं कर सकता, बता ही नहीं सकता, इसका मतलब यह नहीं कि applicable नहीं है, applicable है, applicable Ohm's law हर semiconductor पे है, लेकिन Ohm's law से हम predict नहीं कर सकते, किसकी value, current और potential की value in semiconductors, so for semiconductors, Ohm's law अपने आपने क्या है, disadvantage है, limitation है, Ohm's law cannot predict the behavior of semiconductors, this will be studied in the chapter number 14, 14th chapter में हम इसकी study करेंगे, यहाँ पर हमारा Ohm's law जो है, वो खतम होता है, यहाँ पर हमारा Ohm's law जो है, वो खतम होता है, तो सबको यहाँ तक अगर clear हुई हैं बाते, तो hand raise करके रपएगे, हम इस chapter में दीरे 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 आगे बढ़ते आए, और न जानते वे भी, 30% chapter complete कर चुछे हैं, लाँ देख पा रहे होंगे कि यह chapter उतना tough नहीं है, यह chapter उतना tough नहीं है, इसको समझना असान है, अब आगे से, कल की class से, हम इसके अंदर combination of registers पढ़ेंगे, हम series combination तेखेंगे, हम parallel combination तेखेंगे, हम 10th class में जो series parallel के सवाल करते थे, R1 प्लस R2 प्लस R3 और 1 upon R1, 1 upon R2, 1 upon R3, उन सब सवालों से भढ़ जाएंगे तूपर, ठीक है, हम नए type के सवाल देखेंगे, हम नई चीज़ों को explore करेंगे, फिर हम power के बारे में बात करेंगे, फिर हम EMF बात करेंगे, 30% chapter यहां तक अपन ने बढ़ा है, drift velocity बढ़ा, current बढ़ा, किसी को कोई भी doubt है, तो आप hand raise कर सकते हो बढ़ा, if anybody is having any doubt, so please raise hands.